गाइज आप लोगों के बहुत ज़्यादा मुझे मैसेज रिसीव हो रहे हैं, कमेंट आ रहे हैं, डीएम आ रहे हैं कि आप लोगों का डाटा जो है रिकवर नहीं हो पा रहा। तो गाइज इसमें सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है कि आप जो है राइट सॉफ्टवेयर यूज़ नहीं करते। तो गाइज मैं आप लोगों को आज बताने वाला हूँ वो राइट सॉफ्टवेयर जो कि मैं यूज़ करता हूँ, जिसको मैंने हंड्रेड परसेंट यूज़ किया, हंड्रेड परसेंट जिससे मैंने जो रिजल्ट लिए हैं, जो कि मैं डेली लाइफ में अपना यूज़ कर रहा हूँ। तो उसका नाम जो है Tenorshare data recovery software है, जो कि मैंने आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ। गाइज आप लोगों को पता है कि मेरा डाटा जो है वो डेली आना होता है, डेली जाना होता है। तो अक्सर जो है मेरा डाटा कभी फॉर्मेट हो जाता है, कभी करप्ट हो जाता है, कभी जो है वो गलती से डिलीट हो जाता है। तो मैं इसी सॉफ्टवेयर से जो है वो इसको दोबारा रिकवर करता हूँ। तो आज इस सॉफ्टवेयर के बारे में वीडियो बनाने का मकसद यह है कि BlackFriday जो है वो डील चल रही है और जो है आपको सेवेंटी परसेंट ऑफ में ये सॉफ्टवेयर जो है मिल रहा है। इसके अलावा जो एक अगर आप बाय करते हैं तो एक आपको साथ में फ्री मिल रहा है, बाय वन गेट वन जो है वो डील चल रही है। आज की वीडियो के हमारे जो है तीन स्टेप हैं। पहले स्टेप में मैं आप लोगों को बताऊंगा इसका इंटरफेस और इस सॉफ्टवेयर के फीचर। दूसरे स्टेप में आपको ये बताऊंगा कि आपने इसको डाउनलोड कर, कैसे करना है, इंस्टॉल कैसे करना है। गाइस तीसरे नंबर पर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आपने डाटे को रिकवर कैसे करना है। तो गाइस चलिए कंप्यूटर की स्क्रीन पर चलते हैं और आपको सब कुछ बताते हैं। गाइस पहले नंबर पर जो है आपको इस सॉफ्टवेयर के फीचर और साथ में इंटरफेस जो है दिखाता हूं। तो यहाँ पर जो इस सॉफ्टवेयर के फीचर है वो यहाँ पर सारे आपको मेंशन मिलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सब कुछ मेंशन है। लैपटॉप, पीसी से आप जो है एक्सटर्नल ड्राइव से, USB से, हर तरह की जो भी डिवाइस है उससे आप डाटा रिकवर कर सकते हैं। इसके अलावा वन थाउजेंड प्लस जो है वो टाइप्स हैं डाटे की जिनको आप रिकवर कर सकते हैं, जिसमें जो है आपकी वीडियोज़, फोटोज़, डॉक्यूमेंट और जो है ऑडियो वगैरह आ जाते हैं। इसके अलावा जो है आपकी किसी भी तरह से फाइल यानी कि जो है वो डिलीट हो गई हो या इसके अलावा फॉर्मेट हो गया, जो है आपकी पार्टीशन लॉस्ट हो गई, करप्ट हो गया, ये सारी चीज़ों को जो है ये रिकवर कर सकता है इस तरीके से। इसके अलावा अब आपको दिखा देता हूँ इसका इंटरफेस। तो यहाँ पर ये जो है इसका इंटरफेस इस तरीके से आपको नजर आता है, जहाँ पर जो है आपको वीडियो रिपेयर, फोटो रिपेयर का जो है ऑप्शन मिल जाता है। इसके साथ आपको रिकवर फ्रॉम यानी कि क्रैश पीसी, अगर आपका कंप्यूटर क्रैश हो गया है तो आप उसको भी जो है यहाँ पर रिकवर कर सकते हैं। इस तरीके से आपको यहाँ पर सारी आपकी डिस्क जो है वो दिखाई देती है जिससे आपने यानी कि जिससे आपने रिकवर करना होता है। इसके अलावा यहाँ पर अगर आपको USB वगैरह लगाते हैं वो भी यहाँ पर जो है वो शो हो जाएगी। गाइस चलिए दूसरे नंबर पर हम बात कर लेते हैं कि हमने जो है इसको डाउनलोड और इंस्टॉल कैसे करना है। तो यहाँ पर जो आपको मेरी वीडियो के नीचे लिंक मिलेगा इस तरीके का, तो आपने वहीं से डाउनलोड करना है, वहीं से आपने क्लिक करना है और आप इस तरीके की विंडो के ऊपर आ जाएंगे। और ये बिल्कुल फ्री है डाउनलोड करना, तो आपने यहाँ से फ्री डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है। तो इस तरीके से यहाँ से आप देखेंगे यहाँ पर जो आपका इस तरीके से सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो जाएगा। इसको आप जब डबल क्लिक करेंगे तो ये देखिए इस तरीके से आपका इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। जब ये थोड़ी सा टाइम लेगा, थोड़ा सा टाइम लेने के बाद जो आपका यहाँ पर इस तरीके से आपको जो इसका आइकन जो है वो यहाँ पर नजर आ जाएगा। आपने इस तरीके से इसको डाउनलोड और इंस्टॉल करना है।
गाइस चलिए तीसरे नंबर पर जो हम डाटे को रिकवर करने का तरीका जो है वो सीख लेते हैं और यहाँ पर जो है हम ये भी टेस्ट करेंगे कि वाकई ये जो है सॉफ्टवेयर काम करता है या नहीं, डाटे को रिकवर करता भी है या ऐसे ही बात ही बनी है। तो गाइस चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर जो मैंने मेमोरी कार्ड जो है अटैच किया अपने निकॉन डी सेवन फिफ्टी कैमरे का। तो ये जी हमारा मेमोरी कार्ड जो कि यहाँ पर शो हो रहा है और इसके अंदर आप देखें ये कुछ फाइल्स हैं, वीडियो भी है, फ़ोटोज़ भी हैं, ऑडियो फाइल भी है और जो है डॉक्यूमेंट फाइल भी है। इन सबको जो है मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और जो है इसको रिसाइकल बिन भी यहाँ से हम एम्प्टी कर देते हैं ताकि अगर वहाँ पर आ जाए तो वहाँ से ये देखें बिल्कुल पहले ही एम्प्टी है। तो हम जो अपने सॉफ्टवेयर को जो है ऑन करते हैं तो यहाँ पर ये थोड़ा सा एक दो सेकंड या दस सेकंड के करीब लेता है उसको ओपन होने में। तो यहाँ पर ये देखें ये मेमोरी कार्ड को खुद ब खुद इसने डिटेक्ट कर लिया है जो आपका शो हो रहा है कि जो आपने अटैच किया हुआ है। तो चलिए जो हमने फाइल्स डिलीट की हैं उनको जो है रिकवर करके देखते हैं। तो यहाँ पर जो हम इसको जो है इसको देखते हैं पहले इसके अंदर कोई फाइल शो हो रही है कि नहीं। तो यहाँ पर जो हम इसको रिकवर पे लगा देते हैं। तो यहाँ पर ये तकरीबन तीन से चार मिनट यानी कि लेगा। ये देखें अभी फ़िलहाल ये पाँच मिनट कह रहा है, तो जो है पाँच से दस मिनट इतना ही ये यहाँ पर लेता है। तो ये देखिएगा ये जो हमारी डिलीटेड फाइल जो है शो होनी शुरू हो गई है। तो हमें सिर्फ यही फ़ाइल चाहिए जो कि अभी डिलीट की थी हमने, तो हम इसको स्टॉप कर देंगे। जब आपकी फ़ाइल जो है वो सामने आ जाए, आपको दिख जाए, तो आप उसको स्टॉप कर दें। अगर आप सारा डाटा रिकवर करना चाहते हैं जो कि आपका मेमोरी कार्ड जब से आपने लिया है तब से, यानी कि जितने भी यानी कि आप फॉर्मेट करते हैं दोबारा नया डाटा यानी कि लेके आते हैं, फिर आप इस पूरी को होने दें तो आपका फिर जितना भी डाटा होगा वो रिकवर हो जाएगा। लेकिन जो मेरी जो फाइल्स थी वो अभी रिकवर हो चुकी हैं। ये फाइल थी एक तो, और जो है ये फाइल थी, ये सारी रिकवर हो चुकी हैं। तो यहाँ से मैं इसको कर देता हूँ स्टॉप। ठीक है, स्टॉप करने के बाद आपने कहना है, ठीक है जी, आपने इसको स्कैनिंग को ऑफ कर देना है। तो यहाँ से आप कट कर दें। अब ये सारी फाइल को आप रिकवर कर लें जो भी आप फोल्डर में करना चाहते हैं। तो ये देखें ये सारी वही फाइल हैं, इनको हम ये रिकवर कर लेते हैं। और जहाँ पर आप रखना चाहें निकॉन डी सेवन फिफ्टी से, तो अभी हमने यानी कि इसको रिकवर किया है, तो हम किसी और डिस्क में रखते हैं। यहाँ पर डाटा बैकअप के अंदर जाकर हम माई फाइल के अंदर इसको रिकवर कर देते हैं न्यू फोल्डर बना के। ठीक है, तो चलिए जी रिकवर देखने कितना टाइम लेता है। तो रिकवर भी फास्ट ही हो रहा है। यहाँ पर देखें मतलब ये तकरीबन होगा कोई तीन चार सौ एम बी का ये डाटा होगा या पाँच सौ एम बी का होगा। तो ये देखें काफ़ी तेज़ी से जो है हमारा डाटा रिकवर हो रहा है। तो जाकर देखते हैं उस फोल्डर के अंदर कि रिकवर हो रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर ये है माई फाइल फोल्डर, ये न्यू फोल्डर है और ये जो है फोल्डर बन के आ गया है। इसके अंदर देखते हैं जी फाइलें आई हैं कि नहीं। डिलीट फाइल्स, काफ़ी ज़्यादा फोल्डर जो है वो आगे बन चुके हैं। तो ये देखें आहिस्ता आहिस्ता शो होना शुरू हो गए। बिल्कुल यही फाइल थी जो हमें चाहिए थी, जो हमारी डिलीट हुई थी। ये देखें जी सेम वही फाइल जो हमारी जो है वो रिकवर हो चुकी हैं। इनमें ये कुछ पुरानी फाइल होंगी या जो भी मेमोरी कार्ड यानी कि पहले से होंगी वो भी कुछ रिकवर हो चुकी हैं।
तो यहाँ पर ये है हमारा सॉफ्टवेयर, तो वो कह रहा है आप व्यू कर सकते हैं। 200-300 एमबी का हमारा डाटा था, तो ये जो है हमारा सारा रिकवर हो चुका है। तो गाइस लाजमी आप जो इसको डाउनलोड करें सॉफ्टवेयर को, यहाँ से जाकर फ्री में डाटे को जो है वो अपना, अ, जो है रिकवर करें। तो गाइस आज की वीडियो यहीं तक, अगली वीडियो तक के लिए बाय।